Hello investors, welcome to Dhamaka stock channel. आज हम लोग डिस्कस करेंगे PARADEEP PHOSPHATES लिमिटेड शेयर के बारे में। तो पहले हम लोग इस शेयर का फंडामेंटल डाटा चेक करेंगे, उसके बाद इस शेयर का टेक्निकल चार्ट का एनालिसिस करेंगे एंड उसके बाद जानेंगे इस शेयर का नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकता है। तो पूरा डिटेल्स जानने के लिए वीडियो में अंत तक बन रही। तो देखिए, आज के डेट पे ये शेयर आपका हाई गया था 57.80, लो गया था 55 एंड आज के डेट पे इस शेयर ने आपका रिटर्न दिया है 2.63% एंड क्लोज हुआ है 56.55 पे। ओके, इस कंपनी का अभी मार्केट कैपिटल है rupees four thousand six hundred five point ninety eight crore, enterprise value है rupees six thousand nine hundred sixty two point fifty seven crore and PE ratio है 11.58। इस कंपनी के ऊपर अभी आपका डेप्थ है rupees two thousand nine hundred fifty four point thirty crore का। तो इसका जो डेप्थ इक्विटी रेशियो निकल के आ रहा है वो आपका आ रहा है 1.33, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन एक पॉइंट आपका थोड़ा सा नेगेटिव होने से पूरा शेयर का फंडामेंटल नेगेटिव हो नहीं जाता, हम लोगों को और भी पॉइंट चेक करना पड़ता है। ओके, इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर है rupees four point eighty eight, return on equity है 19.63% एंड आर ओ सी है 15.01%, जो कि मेरे हिसाब से अच्छा ही है। लास्ट ईयर में इस कंपनी में प्रॉफिट ग्रोथ हुआ था 78.03% एंड सेल्स ग्रोथ हुआ था 52.16%। ये जो कंपनी है पारादीप फॉस्फेट, इस कंपनी में प्रमोटर्स का होल्डिंग है 56.1%, डीआईआई का होल्डिंग है 21.36%, पब्लिक का होल्डिंग है 18.15% एंड एफआईआई का होल्डिंग है 4.39%। अगर किसी भी कंपनी में प्रमोटर्स का होल्डिंग 40% और उससे ज़्यादा होता है तो हम लोग उसको अच्छा मानते हैं और यहाँ पे 40% से ज़्यादा ही है। और एक चीज़ देखिए, जो आपका 56.1% प्रमोटर्स का होल्डिंग है इसमें आपका कुछ भी शेयर प्लेज नहीं है, प्लेजिंग शेयर का जो परसेंटेज है वो बिल्कुल जीरो है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। और एक चीज़ देखिए, मार्केट के 100% एनालिस्ट इन्वेस्टर को ये शेयर आपका बाई सजेस्ट कर रहा है, जो कि एक अच्छा बात है। और एक चीज़ देखिए, ये कंपनी हर एक ईयर पे अच्छा खासा आपका रेवेन्यू भी जनरेट करता है एंड कॉन्टिन्यूसली आपका प्रॉफिट में भी है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, सीधे चले जाएंगे इस शेयर का चार्ट पे एंड वहाँ पे जाके इस शेयर का चार्ट का भी एक बार एनालिसिस कर लेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड हो सके तो बेल आइकन भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन चला जाए। और एक बात, पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे, कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों का एक लाइक मुझे हर रोज अच्छा अच्छा शेयर ढूंढ के उसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए एनर्जी देता है।
तो अभी देखिए मैंने कंप्यूटर स्क्रीन पे इस शेयर का वन डे का चार्ट ओपन कर लिया और पहला चीज़ देखिए मैंने यहाँ पे एक आपका रेड कलर का लाइन ड्रॉ किया है जो कि इस शेयर का अभी सपोर्ट लाइन है, जो पहले था इस शेयर का रेजिस्टेंट लाइन। ओके, देखिए लास्ट टाइम इस शेयर का प्राइस जब भी इस लाइन के नज़दीक गया था इसको तोड़ नहीं पाया था, इस टाइम में ये लाइन था आपका रेजिस्टेंट लाइन और शेयर का प्राइस नीचे की तरफ आया। लेकिन जिस दिन इस शेयर ने इस लाइन को तोड़ दिया उस दिन देखिए इस शेयर का प्राइस कॉन्टिन्यूसली ऊपर की तरफ भागा एंड जिस दिन इस शेयर ने इस लाइन को तोड़ दिया उसी दिन ये लाइन आपका जो पहले रेजिस्टेंट लाइन था वो आपका बन गया इस शेयर का एक सपोर्ट लाइन। और अभी देखिए जब भी इस शेयर का प्राइस नीचे की तरफ आया, इसी लाइन के नज़दीक जब आया इसको तोड़ नहीं पाया और यहाँ पे सपोर्ट लेते हुए हम लोगों को एक आपका पॉजिटिव कैंडल फॉर्म होता हुआ दिख रहा है। ओके, अगर हम लोग आरएसआई की बात करेंगे तो आरएसआई भी देखिए यहाँ पे आपका 40 का जो लेवल है उसको ऊपर की तरफ तोड़ दिया है, जो कि एक अच्छा बात है। एमएसीडी भी देखिए कॉन्टिन्यूसली जीरो पॉइंट से नीचे है, लेकिन जीरो पॉइंट से नीचे भी यहाँ पे हम लोगों को कॉन्टिन्यूसली पॉजिटिव कैंडल फॉर्म होता दिख रहा है। मतलब डेली चार्ट में हम लोगों को क्या दिख रहा है कि एसीआर आपका गिर रहा था, गिरने के बाद अभी सपोर्ट जोन पे आने के बाद यहाँ पे सपोर्ट लेते हुए ऊपर की तरफ जा सकता है। ओके, तो अभी इस शेयर का जो करंट मार्केट प्राइस है अराउंड आपका रुपीज़ fifty six point fifty five, अगर लगभग इसी रेंज पे इस शेयर को खरीदा जाए तो मेरे हिसाब से शॉर्ट टर्म में इस शेयर आपका रुपीज़ सिक्सटी टू का जो टारगेट है इसको भी अचीव कर सकता है। लेकिन कुछ भी एक्शन लेने से पहले आपका जो फाइनेंशियल एडवाइजर है उससे एक बार जरूर कंसल्ट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ और मैं यहाँ पे किसी भी तरीके का कुछ भी टिप्स नहीं देता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, मेरा जितना टेक्निकल एंड फंडामेंटल नॉलेज है उसके ऊपर बेस करके वीडियो बना के आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ कि कौन सा शेयर टेक्निकली कैसा है, कौन सा शेयर फंडामेंटली कैसा है। तो आज के लिए इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।